हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे आने वाला पूरा अपकमिंग वीक में हमारा मार्केट किस तरह से रिएक्ट कर सकता है, राइट। और आ, कुछ स्टॉक्स में बात करूंगा जिस पे आप नज़र रख सकते हो मंडे के दिन। वीडियो को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो गाइस बहुत कुछ कर देते हो मिस। यहाँ पे बहुत कुछ हम सीखते हैं StockMarket से रिलेटेड, जो कि ट्रेडिंग में आपके काम आता है और आपके इन्वेस्टिंग में काम आता है। अगर आप इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग में रुचि रखते हो तो बिलीव कीजिए ये चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को स्टार्ट करते स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले BankNifty का चार्ट मैं लगाऊंगा आपके सामने और यहाँ पर BankNifty का चार्ट आपको नज़र आ जाएगा। ये चीज़ें काट दे रहा हूँ मैं, जो फालतू की चीज़ें आ रही हैं, राइट। आज BankNifty ने क्या किया, सारा दिन हमने देखा किस तरह से हमें बेवकूफ़ बनाया, ऊपर गया। यहाँ पर स्प्रिंग क्रिएट किया, आपको सिखाया है मैंने स्प्रिंग जो हमारे प्रीमियम में है। अगर पता है आपको स्प्रिंग क्या होता है तो आप नीचे कमेंट में बताइए। अगर हम हमारे प्रीमियम ग्रुप में हो और सीखे हो आपने स्प्रिंग विकी ऑफ फार्मूला तो आप ज़रूर बताइएगा। फिर यहाँ पे भी सेम वही कंडीशन हुआ, स्प्रिंग बनाया और फिर लोगों को ट्रैप किया। दो बार मार्केट ट्रैप किया लोगों को, बहुत सारे लोगों ने लॉस खाया होगा, बट आज हमने कोई भी ट्रेड नहीं लिया और हम खुशकिस्मत हैं कि हम बगैर कोई ट्रेड किए मार्केट में बैठे रहे। पेशेंस लेवल हमारा हाई है, है ना, हमें गर्व है। तो अभी हम अगर मैं बात करूं सबसे पहले कुछ मेजर मार्केट की बात करेंगे जो कि वर्ल्ड्स के मार्केट है। यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे कुछ मैं यहाँ पे डाउ जोन्स हैं जो कि कल बंद हुए हैं माइनस में, और फ्यूचर्स हमारे मार्केट के साथ चलता है। यहाँ पे एस एंड पी है और यहाँ पर नैस्डैक के सब अमेरिकन मार्केट के हैं। कुछ यूरोपियन मार्केट यहाँ पर देखेंगे तो यूरोपियन मार्केट में देखेंगे अगर पॉजिटिविटी हमें बनी हुई बरकरार नज़र आ रही है सारे। अगर मैं यूरोपियन मार्केट की बात करूँ, आप देखोगे पूरा पॉजिटिव है यूरोपियन मार्केट्स, जो कि एक पॉजिटिव चीज़ें हमें सामने नज़र आ रही है। अभी बात करेंगे अपने इंडियन मार्केट के भी, और अगर अभी जो हमारे मार्केट के साथ चलता है डाउ जोन में उस पर नज़र डालूँ तो मैं यहाँ डाउ जोन पे नज़र डालूंगा। डाउ जोन अगर हम देखेंगे तो कल तो हमें गिरावट भरा मंजर नज़र आया था, लेकिन आज फिर से मार्केट लाइफ टाइम हाई तक रीच करने के लिए बेताब है। मार्केट चौंतीस हज़ार पाँच सौ चौवालीस के आसपास ट्रेड कर दिया और अभी भी चल रहा है। अगर मैं पंद्रह मिनट का कैंडल दिखाऊंगा तो आपको चीज़ें भली भांति समझ में आएंगी। मार्केट ने देखिए कल नीचे के कितने नीचे के लोअर्स लो बने हुए थे जो कि चौंतीस हज़ार का लेवल था। अभी मार्केट पूरा रिकवर करके यहाँ पर चौंतीस पाँच सौ के लेवल पर आ गया। तकरीबन तकरीबन मार्केट जो है वो पूरा रिकवर हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक पॉजिटिविटी लेके आ रही हैं हमारे बाज़ार की तरफ। हमारे बाज़ार ने क्या किया, हमारे बाज़ार ने आज अगर हम देखें तो ये नाइन फिफ्टीन का कैंडल है एक गैप डाउन ओपनिंग हमें नज़र आया BankNifty में और फिर मार्केट बीरिश हुआ, उसके बाद दोबारा बुलिश नीचे के वाले लेवल्स पे बाइंग आने लग गई। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट रेंज बाउंड हो गया। Nifty की बात करें अगर, Nifty में भी सेम वही होगी, गैप डाउन ओपनिंग हुआ, गैप को फिल किया, देखिए गैप डाउन ओपनिंग हुआ, नीचे आके गैप को फिल किया, फिर नीचे आया, अगेन यहाँ मार्केट रेंज बाउंड होके ख़त्म कर दिया काम। अभी मंडे को क्या हो सकता है, सबसे पहले मैं लगाऊंगा वन डे का कैंडल और मैं सारी चीज़ें यहाँ से रिमूव करना चाहूँगा एक बार, क्योंकि आपको पता है मैं सब कुछ एक नए सिरे से करूँगा और क्योंकि नया वीक है हमारा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो मार्केट Nifty सबसे पहले हम देख रहे हैं। Nifty ने ध्यान से अगर देखोगे तो एक रैली के बाद मार्केट इस रेंज में, इस जोन में काफ़ी टाइम रुका है, काफ़ी टाइम इस जोन में मार्केट काफ़ी टाइम रुका है और यहीं पर ट्रेड कर रहा है, कभी अप कभी डाउन, कभी अप कभी डाउन। और अभी अगर देखें तो मार्केट ने दोबारा इस रेंज को टेस्ट किया है, लेकिन मार्केट इस रेंज में क्लोजिंग नहीं दे पाया। एक डेली कैंडल पे अगर हम देखेंगे यहाँ पर एक हमें डोजी फॉर्म होता हुआ नज़र आया है। अब यहाँ से क्या हो सकता है मार्केट, अगर मार्केट इस वीक में, अपकमिंग वीक में पंद्रह छः सौ के लेवल को नहीं तोड़ पाता तो डेफिनेटली इस वीक में ये अपने लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करेगा। मार्केट में मैं कहीं भी बियरिश नहीं हूँ, मैं ऐसा नहीं है कि मार्केट में मैं बहुत ज़्यादा बियरिश हूँ यार मार्केट में बहुत बड़ा क्रैश आएगा, मुझे ऐसा नहीं लगता है। अब ये जोन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण जोन है। अगर मार्केट इस जोन को तोड़ के नीचे आती है, अगर ये 600 के रेंज को तोड़ के 600 को तोड़ के नीचे आती है तो हमें एक बड़ा फॉल देखने को मिलेगा इस वीक में। अगर इसके ऊपर ही सस्टेन करने लग जाती है, जैसे कि डेली कैंडल पे बना है, तो हम संभल जाएंगे। वन वीक का कैंडल एक बार लगाना चाहूँगा मैं कुछ दिखाने के लिए आपको, और एल्ट आर करूँगा यहाँ पे। अब देखिए अगर वन वीक के कैंडल में अगर आप देखोगे लगातार हमें बीरिश बुलिश पैटर्न देखने को मिला है, हायर हाई का लेवल, और यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बड़ा मिला है। उसके बाद देखिए दो हमें रेड कैंडल मिलते हुए नजर आ गए। अगर इसको थोड़ा सा जूम करूंगा मैं फिर आप समझ पाओगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ समझने को मिलेगा इस वीडियो में। अब अगर देखें तो ये वाला मार्केट ऊपर गया, ऊपर से बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आई इस कैंडल में, लेकिन ये वाला कैंडल अगर हम देखिए वीकली कैंडल नीचे के लेवल में गया तो जरूर है, लेकिन हमें रिवर्स होता हुआ बहुत अच्छा खासा नजर आ गया। वन डे कैंडल में मैं दोबारा से कन्वर्ट करूंगा और एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, जो ये नीचे का लो लगा है, जो वीकली कैंडल पे आपको शो हुआ, वो आज का ही ताज़ा ताज़ा लो है। और आज से एक दो तीन चार और पाँचवें दिन, चार दिन पहले सेम लो लगा था 600 के आसपास का। तो ये जो 627, 620 के लेवल का लो है ना, ये काफ़ी स्ट्रांग लो है। अगर इस लो के ऊपर सस्टेन करता है तो मार्केट आपको ऊपर देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट कल यानी मंडे को एक ओपनिंग आपको इस लेवल से ऊपर दे देता है, 720 के लेवल के ऊपर देता है, तो आराम से हम बाइंग करेंगे। दोबारा से 15 मिनट का कैंडल लगाऊंगा और आपको लेवल्स में दिखाने की कोशिश करूंगा। 15 मिनट के कैंडल और इसको एल आर कर देते हैं। अब देखिए मार्केट अगर सेवन थर्टी के ऊपर ओपन करता है, एक गैप अप ओपनिंग और सेवन थर्टी के ऊपर करता है, मार्केट इसके ऊपर रुकेगा, हॉल्ट लेगा और प्राइस एक्शन बना के ऊपर जाएगा। लेकिन मार्केट अगर इसके नीचे ओपन करता है सिक्स सिक्स फिफ्टी या फिर सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी सेवन इसके नीचे क्लोज का ओपन करता है तो भैया बड़ा फॉल संभव है। लेकिन ज़्यादातर चांसेस है मार्केट के ऊपर खुलने के। बीच में अगर कोई हमें सेंटिमेंट्स ख़राब होते हुए नज़र नहीं आते हैं तो। BankNifty की बात करेंगे, BankNifty का वन वीकली कैंडल लगाएंगे और वीकली कैंडल पे आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए ट्रेंड लाइन वीकली कैंडल पे मैंने लगा रखा है, ये ट्रेंड लाइन पे मार्केट पूरा कामकाज कर रहा है। और इस ट्रेंड, ट्रेंड लाइन को अगर मैं बात करूँ, ये थोड़ा सा क्या है, ये डिलीट कर देता हूँ मैं, वरना कैंडल इसको लगेगा कि ये कैंडल है, इस कैंडल नहीं है ये। ओहो, थोड़ा सा मैं ऐसे करता हूँ, वन डे का पहले कैंडल लगा के इसको डिलीट कर देता हूँ। ये क्या चीज़ यहाँ पर लग गया है, ठीक है, यहाँ बहुत सारी यहाँ पे पॉइंट्स लग गए हैं। इस पॉइंट्स ऐसे करता हूँ मैं, रिमूव कर देता हूँ सारी ड्राइंग को। चलिए हाँ, अब सही है। और वन वीक का कैंडल यहाँ पे, ठीक है। अभी मार्केट में देखिए BankNifty क्या किया, नीचे आया, लगातार वन वीक के कैंडल में नीचे आया, फिर यहाँ पे हॉल्ट ले रहा है। ये जो BankNifty का जोन है, ये जोन में मार्केट काफ़ी रुक रहा है, काफ़ी रुक रहा है, बहुत टाइम से इस जोन में मार्केट जो है वो BankNifty के एक छोटे से जोन में रुका हुआ है। ये वीकली कैंडल आप देखिए एक दो तीन चार, है ना, मैं टाइम देखूँ यहाँ से तो चौबीस मई से, चौबीस मई से अभी तक मार्केट एक जोन में फंसा हुआ है। अब मार्केट इस जोन में से किसी भी तरह का अगर ब्रेकआउट देता है हमें, बड़ा ब्रेकआउट, तो मार्केट उस रेंज में शिफ्ट हो जाएगा। शिफ्ट हो जाएगा मतलब उस रेंज में बहुत लंबे टाइम के लिए रह जाएगा। जोन बहुत बड़ा है, thirty three thousand nine hundred का जोन है और ऊपर thirty five thousand seven hundred का जोन है, जो कि नज़दीक है हमारे, है ना। Thirty five thousand seven hundred हमारे बहुत नज़दीक है। अब मैं वन डे का कैंडल लगाऊंगा, आपको कुछ दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो मैंने यहाँ पर जोन लगाया है, ये thirty five thousand seven hundred, eight hundred. अब मार्केट को हमें आठ सौ रुपये के ऊपर देखना है, है ना। मार्केट कोशिश किया जाने का दो दिन पहले और मार्केट ऊपर गया, लेकिन ऊपर से हमें प्रॉफिट बुकिंग नज़र आ गई, चाहे एफ आई बुकिंग कर रहा है, चाहे जो भी कर रहा है, बट चार्ट पे हम देखेंगे तो हमें प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे नज़र आती है एट हंड्रेड पे। वहाँ से मार्केट शार्प नीचे आता है और कल भी शार्प फॉल हुआ, आज भी फॉल हुआ, लेकिन आज मार्केट सस्टेन किया। कहीं ना कहीं हमारे पास बहुत अच्छा सपोर्ट जोन बन रहा है, कहाँ, चौंतीस छः सौ के आसपास। तो मार्केट अगर कल यानी कि मंडे को मार्केट अगर एक गैप डाउन ओपनिंग देता है पंद्रह, पहले वन डे के कैंडल में आपको जोन समझा देता हूँ कि मार्केट किस रेंज में काम करने वाला है अपकमिंग डेज में। अपकमिंग वीक में पूरा मार्केट जो है वो 800 से लेके thirty nine, thirty three thousand nine hundred के बीच में कामकाज कर सकता है। लेकिन अगर ये इस जोन का ब्रेकआउट देता है 800 का, जो कि बहुत ही ज़्यादा नियर है, हो सकता है ये मंडे को ही कुछ कारनामे करे। अगर मंडे को कोई कारनामे करता है और इसके ऊपर सस्टेन करता है तो बड़ा मूव हमें देखने को मिलेगा। intraday के लिए कुछ लेवल्स आपको देना चाहूँगा मैं। देखिए मार्केट लगातार इस जोन में रुका और अभी हमारे पास जो जोन है वो है पैंतीस हज़ार दो सौ पचास, thirty five thousand two hundred fifty के ऊपर मार्केट को खुलना है या सस्टेन करना है। अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करता है डेफिनेटली मार्केट पैंतीस आठ सौ के लेवल्स को टेस्ट करेगा। लोअर साइड में अगर हम देखें हमारे पास थर्टी फाइव थाउजेंड के नीचे ही कुछ होने वाला है। थर्टी फाइव थाउजेंड के नीचे मार्केट ओपनिंग करता है, गैप डाउन और बड़ा फॉल हमें फिर देखने को मिल सकता है। नीचे टूटने के लिए हमारे पास बहुत ज़्यादा टाइम है, बहुत ज़्यादा पॉइंट है, लेकिन ऊपर सीधा सीधा रेजिस्टेंस लेवल है। अगर 800 को ये तोड़ के ब्रेक करके निकलता है तो छत्तीस हज़ार का लेवल, छत्तीस हज़ार, छत्तीस हज़ार पाँच सौ और छत्तीस हज़ार सात सौ का लेवल आपको इसी वीक में देखने को बड़े आराम से मिल जाएगा, है ना। कुछ स्टॉक्स पे नज़र रखिएगा, बल्कि मैं लाइव में भी आप लोगों को बता दूंगा, स्टॉक लाइव डेली आता हूं मैं, तो आपको नज़र रखना है आईजीएल पे, आपको नज़र रखना है डीएलएफ पे, आपको बजाज फाइनेंस पे, हिंडाल्को पे, टाटा स्टील पे और रिलायंस पे, इन स्टॉक्स पे नज़र रखिए। टीसीएस पे भी नज़र रखिए गाइस, टीसीएस पे भी नज़र रखिएगा, काफ़ी बढ़िया मोमेंटम आपको मिल सकता है। एक बार मैं टीसीएस का चार्ट आपको दिखाना भी चाहूँगा। टीसीएस में, टीसीएस का रिजल्ट आया था, आप सबको पता है, और आज पचास रुपये जो है स्टॉक डाउन हुआ है। अगर मैं इसका वन डे का कैंडल लगाऊं आपके सामने और इसको रीसेट करूं तो आप देखोगे ऊपर के लेवल से लगातार हमें गिरावट देखने को मिला है। Thirty three thousand ninety nine rupees से, sorry thirty three hundred ninety nine rupees से गिरावट आया है और थर्टी टू हंड्रेड तक हमें देखने को मिल गया। अब इसके बाद सपोर्ट जोन, इसके पास थर्टी वन हंड्रेड एटी एट का सपोर्ट है। अगर मार्केट कल एक पुल बैक में खुलता है तो हम इसको जरूर बाय करेंगे, लेकिन अगर वही मार्केट इस जोन को तोड़ के नीचे आता है तो एक बहुत अच्छा खासा बीरिश पॉइंट हमें मिलेगा और प्राइस एक्शन देख के एक सेल करेंगे। बहुत अच्छा खासा टारगेट हमारे पास है जो कि इकतीस सौ से तीन हज़ार पचास तक भी आने के चांसेस रखता है। अगर मैं बात करूँ तो बजाज फाइनेंस एक बार लगाऊंगा। बजाज फाइनेंस बहुत अच्छा चाल दिखाया आज, बहुत बढ़िया चाल दिखाया। और अगर मैं बात करूँ बजाज फाइनेंस अगर सिक्सटी टू हंड्रेड ट्वेंटी के अबव टिकता है, मंडे को टिकता है तो बुलिश ही रहेगा। लेकिन अगर सेल करना है हमें सिर्फ और सिर्फ हम इस रेंज के नीचे, सॉरी मैं वन डे का कैंडल लगा, पंद्रह मिनट का कैंडल लगाऊंगा। यस, ये देखिए बहुत बड़ा जूम आया था, है ना। तो इस रेंज के ऊपर सिक्सटी वन हंड्रेड फिफ्टी के ऊपर सस्टेन करता है। मैं गलत बोल दिया था पहले, लेवल्स मैंने डे का लगा रखा था इसलिए intraday लेवल्स गलत निकल गए वो, है ना। तो आ, इस लेवल के ऊपर सस्टेन करता है तो काफ़ी बढ़िया हमें जो है टारगेट देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर ये नीचे आता है, गिरावट आता है तो सिक्स ज़ीरो फाइव ज़ीरो के नीचे हम इसको सेल करेंगे। ध्यान रखिएगा, छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के दस रुपये बारह रुपये का स्टॉप लॉस लगा के आप इसको सोल्ड कर सकते हो। One is to two, one is to three का आपको टारगेट मिल जाएगा। रिलायंस भी बहुत वीक हुआ और यहाँ पे जो है वन डे का चार्ट लगाऊंगा एक बार देखने के लिए, तो आप देखिए लगातार गिरावट चल रहा है ऊपर के रेंज से, बाईस सौ रुपये के रेंज से लगातार गिरावट। अभी अगर देखिए मार्केट के पास जो सपोर्ट जोन है वो दो हज़ार, टू थाउजेंड का सपोर्ट जोन है। अगर कल मार्केट इस जो हाँ आज क्लोज हुआ है इससे नीचे खुलता है, अगर ये तो है ही है ब्रेकआउट जोन पे, ब्रेकडाउन जोन पे है, तो 2050 के नीचे खुलता है तो हम इसमें भी शॉर्ट बना सकते हैं, है ना। एच डी एफ सी बैंक में बढ़िया बाइंग बनेगा, वो लाइव में मैं कुछ और लेवल्स होंगे, जो भी स्टॉक्स होंगे मैं लाइव में आपको दे दूंगा। जब तक के लिए आप नज़र में रखिएगा डाउ जोन को, और दो दिन की छुट्टी है, एंजॉय कीजिएगा। Thank you guys, thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर।